Hello guys welcome to my channel TeCH RoBoTiCs. आज आए हैं आज हम एक नई video के साथ। तो चलिए करते हैं शुरू। तो मैं इस video में आज आपको बताने वाला हूँ कि आप बिगिनर्स हैं तो आप soldering कैसे कर सकते हैं। तो जो भी बिगिनर्स होते हैं जिन्हें रोबोटिक्स या कोई भी TECH से रिलेटेड चीज़ें पसंद होती हैं करना, तो वो सबसे पहले solder बाय करते हैं ताकि वो soldering सीख सके, क्योंकि बेसिक चीज़ वही है। तो आज मैं आपको बताऊंगा, soldering टिप्स भी दूंगा और solder करना भी सिखाऊंगा। तो let's get started. तो यहाँ मेरे पास है एक solder iron, ये देखिए। मैं आपको solder iron के बारे में एक टिप दूंगा कि जब भी आप solder iron के साथ डील कर रहे हो बहुत केयरफुल रहिए, क्योंकि ये एक हीट एलिमेंट होता है। जब ये हीट होता है तो अगर आप इसके साथ अच्छे से वर्क नहीं करेंगे तो ये आपको हार्म कर सकता है। जैसे अगर आप अच्छे से काम नहीं कर रहे, आपका ध्यान हट गया, तो ये आपके हाथ भी जला सकता है। तो इसको जब भी आप ऑन करें तो आप ये मेजर रखें कि आप इसे ऑन करके भूले ना, और आप इससे वर्क कर रहे हैं तो बहुत आराम से वर्क करें, रिलैक्स होके अपना माइंड फोकस रखें जहां आप यूज़ इसे कर रहे हैं। तो मेरे पास आज बहुत सारी चीज़ें हैं solder करके आपको दिखाने के लिए, जैसे एक ये वाईफाई नोड एमसीयू है, एक सोलर पैनल है, एक डीसी मोटर है, एक मोटर ड्राइवर है, और ये है वो वायर जो मैं सब में solder करने वाला हूँ। और मैं आपको इससे पावर दे के भी दिखाऊंगा कि ये वर्क कर रहा है, ओके। और मैं आपको दो वेज में solder करना दिखाऊंगा, जैसे कि यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये है क्विक फिक्स का soldering पे पेस्ट, इसे फ्लक्स भी बोलते हैं, soldering फ्लक्स। तो पहले मैं इसके बिना solder करके दिखाऊंगा और इसके साथ भी solder करके दिखाऊंगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पहले मैं इस सोलर पैनल से स्टार्ट करता हूँ। ये एक फाइव वोल्ट का सोलर पैनल है, आप देख सकते हैं। जब मैं इसमें वायर कनेक्ट करूँगा तो आपको मल्टीमीटर से देख के भी दिखाऊंगा फ्लैश में कि इसमें पावर आ रहा है, क्योंकि अभी तो धूप नहीं है। तो अगर मैं फ्लैश लाइट के भी सामने इसे लाता हूँ तो इसके अंदर करंट होगा, क्योंकि ये सोलर पैनल है। तो पहले मैं इसे आपको नॉर्मली solder करके दिखाता हूँ। ये मेरा solder आया ना, इससे बहुत ध्यान से फोकस करके काम करना है आपको, फोकस करके। तो एक वायर आपको जूम करके मैं दिखाता हूँ एक्चुअली। हाँ ओके, अब आप देखिए, देखिए, अभी बिना मैं soldering फ्लक्स के solder कर रहा हूँ तो ये वायर ऐसे हो गया, ओके। तो ये बिना soldering फ्लक्स वाला वायर है। अब मैं soldering फ्लक्स लगा के आपको दिखाता हूँ। तो soldering फ्लक्स लगाने का भी एक तरीका होता है। जैसे ये जो है, इसको मैं आपको पहले ओपन करता हूँ। और हाँ, ये लो मेटल या स्टील के कैप के अंदर आता है, तो ये इसके आपको केमिकल रिएक्शंस होते हैं जब इसको क्लोज रखते हैं, तो आपको इसे क्लोज रखना है वो यूज़ होने के बाद। तो ये है वो पेस्ट, यूज़ करते करते हो ही जाएगा ऐसे, तो ऐसा मत देखिएगा ख़राब दिखा रहा है। हाँ, ये है पेस्ट। आपको कोई भी ऐसी कोई छोटी सी चीज़ लेनी है जिससे आप वायर पे लगा सकते हैं, नहीं तो आप पहले वायर जो है, ये रही वायर, आप पहले इसे एकदम स्ट्रेट कर लें, हम्म, फिर हल्का सा इसमें ऐसे टिप कर दें, तो इसमें हल्की सी लग जाएगी। ओके, देन अब आपको फिर से solder iron लेना है, बहुत ध्यान से डील करना है इसके साथ आपको। अब ये बिना solder फ्लक्स वाला था, अब मैं solder फ्लक्स लगा के कर रहा हूँ। ये देखिए तुरंत हो जाता है, तुरंत solder फ्लक्स जो होता है वो solder को तुरंत पिघलाता है और तुरंत चिपका देता है। देखिए डिफरेंस दिखाता हूँ आपको फोकस करके। हम्म, ये solder फ्लक्स वाला है और ये बिना solder फ्लक्स का। देखिए solder फ्लक्स बिना लगाए वायर्स इधर उधर हो गए हैं और अच्छे से solder भी नहीं हुआ। बट जो ये वाला है, इसमें जैसे मैंने लगाया उसने मेटल solder वायर को पिघलाया और सारे वायर्स को एक साथ अलाइन करके चिपका दिया और देखिए निकला भी नहीं रहा। ओके, तो ये अब हो चुका है। अब मैं एक काम करता हूँ, आपको मल्टीमीटर से फ्लैश लाइट के अंदर पावर दे के दिखाता हूँ कि ये वर्क कर रहा है। तब तक आप बने रहिए वीडियो में। तो ये रहा मेरा मल्टीमीटर। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको RoBoTiCs या टेक्नोलॉजी TECH जैसी चीज़ें पसंद हैं, आपको करना अच्छा लगता है, तो आप अगर ये सब यूज़ करते हैं तो आप एक मल्टीमीटर भी लीजिए, क्योंकि ये अगर आप नहीं लेंगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ों में दिक्कत आ सकती है। दिक्कत मतलब ये नहीं कि आप कर नहीं पाएंगे, हो जाता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, बैटरीज अगर आप यूज़ करते हैं, वोल्ट चेक करना है या कोई डिवाइस खराब डिवाइस ख़राब है उसे आप चेक नहीं कर पाते हैं, तो वो भी आपको उसके लिए बेनिफिशियल होता है, तो ये आपको रखना चाहिए। ये मेरा ओपिनियन है, वो आपके ऊपर है। तो ये रहा मेरा सोलर पैनल, ये मेरे मल्टीमीटर के वायर्स हैं। ये अभी ट्वेंटी वोल्ट पे सेट है, ये ट्वेंटी यहाँ लिखा है। अभी देखिए कोई भी लाइन ज़ीरो है, वायर तो नहीं है।
हम्म ये पहले मैं यहाँ वायर आपको दिखाऊँगा। अभी आप देखेंगे यहाँ पे, रुकिए आपके सामने ही दिखाता हूँ। ये देखिए सोलर पैनल है, यहाँ मैंने एक बार प्लस को पॉइंट किया, अभी कुछ आया मीटर में रीडिंग नहीं आई। ओके, अब यहाँ मैं एक फ्लैश लाइट अपनी ऑन करता हूँ। देखिए मेरी फ्लैश लाइट ऑन हो गई है। अब ये इसके सामने अगर मैं फेस करूँगा तो एनर्जी ले लेगा, एनर्जी एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करेगा। अब अगर मैं दिखाऊंगा आपको तो देखिए फ्लैश लाइट से, रुकिए, हम्म तो फ्लैश लाइट क्या करता है, वो जब उससे एनर्जी एब्जॉर्ब करता है तो उसमें वोल्ट आता है। तो उस वोल्ट की वजह से देखिए इसमें one point ninety one volt आया है इस समय। ओके, तो ये वोल्ट जो आया है वो आया है मेरे कैमरे की फ्लैश लाइट से। जो जो कैमरे की फ्लैश लाइट है उसमें से जो लाइट निकली, ये जो आप सिल्वर देख रहे हैं, इसने ऐसे ऐसे करके अपने अंदर हीट को, मतलब लाइट को एब्जॉर्ब करना चालू किया और एब्जॉर्ब करके उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बनाया और जो एनर्जी है उधर से आ रही है। और तो जब मैंने रीडिंग दिखाई तो यहाँ पे 1.91 वोल्ट आया। ओके, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट डिवाइस जो हमने किया और ये बहुत अच्छे से solder भी हुआ और ये वर्क भी कर रहा है। ओके, तो अब हम मल्टीमीटर को साइड रखते हैं क्योंकि इसकी यूज़ आएगी अभी। और अब हम इस वायर से इस मोटर को solder करेंगे। ओके, हम्म ये फाइव वोल्ट का डीसी मोटर है। इस वायर को मैं प्लगिंग करूँगा और आपको, अगर आपके पास कोई फाइव वोल्ट का जो आप फ़ोन चार्ज करते हैं वो अगर आपके पास चार्जर है तो आपको मैं एक ओपिनियन दूंगा। अगर आप उसमें अच्छे नहीं है तो आप उसे मत कीजिएगा, लेकिन मैं करता हूँ क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है। आपका जो फ़ोन का चार्जर होता है वो होता है फाइव वोल्ट वन एम्पियर या five volt two ampere. Okay, तो आपको फाइव वोल्ट वन एम्पियर का अगर आपका फ़ोन का चार्जर है, आप घर पर ट्राई मत कीजिएगा। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो ये आप इसे करिएगा। ओके, और बाद में कोई बोलना मत कि मैंने अपने video में कहा था करने को तो मैंने किया, ठीक है। मैं बस आपको अपना ओपिनियन दे रहा हूँ। अगर आपको पता है नहीं है तो अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे how to give power to a DC motor using our mobile charger, तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो मैं कोई फेक इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दूंगा, जो रियल इन्फॉर्मेशन है वही दूंगा मैं आपको। तो आप क्या कर सकते हैं, फाइव वोल्ट वन एम्पियर का अगर आपका चार्जर है तो वो आप लें, और अगर आपका कोई पुराना यूएसबी केबल है तो वो आप लेके उसे कट कर दें एक साइड से, मतलब जिस साइड से आप फ़ोन को प्लग इन करते हैं वो साइड कट कर दें।
और उसमें से पहले आप ए, वो दो वायर्स निकालें जो पावर सप्लाई करता है, क्योंकि फोर वायर्स फोर वायर्स होते हैं यूएसबी केबल के अंदर। वो फोर वायर्स होते हैं, एक होता है, दो वायर्स होते हैं जो डाटा ट्रांसफ़र करते हैं और दो वायर्स होते हैं जो पावर ट्रांसफ़र करते हैं, प्लस और माइनस वाले। तो पहले आप वो दो वायर लीजिए, फिर आप उस मोटर को अगर टच कराएंगे तो वो मोटर रन करने लगेगा, क्योंकि उसमें फाइव वोल्ट है तो डीसी से वो मोटर रन करने लगेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये होगा कि मोटर हीट हो जाएगा, तो बस आप ट्राई करिएगा, लेकिन अगर आप एक्सपर्ट हैं तो ही, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से मैं वायर को रिमूव करता हूँ एक एक करके। देखिए इतनी मतलब solder iron हीट है, मैं इस पर इतना दबा रहा हूँ, देखिए निकल नहीं रहा। ये होता है soldering फ्लक्स, और देखिए विदाउट soldering फ्लक्स वाला तुरंत निकलेगा। ये देखिए, ये देखा, ये होता है soldering फ्लक्स और विदाउट, क्योंकि क्या होता है, ये जो आप बैटरी देख रहे हैं ये है लिथियम आयन बैटरी, ओके। ये है one eight five six five zero वाली बैटरी है ये, lithium ion three point seven volt की होती है ये, टू फिफ्टी एम ए एच की बैटरी है ये। वो फोकस करके भी दिखाता हूँ। हम्म, तो ये two hundred two twenty five hundred M A H की बैटरी है ये। ये, ये क्या है, अगर आप इसको विदाउट soldering फ्लक्स के solder करेंगे, एक सेकेंड, हाँ, विदाउट soldering फ्लक्स के अगर आप इसे solder करेंगे ना, तो होगा ये कि ये solder होगा नहीं, बहुत कम चांसेस है कि ये पकड़ेगा। तो उस टाइम पे soldering पेस्ट बहुत यूज़फुल होता है, ठीक। तो ऐसी बैटरीज के साथ डील करते हैं तो आप विदाउट soldering पेस्ट मत कीजिए, क्योंकि इससे बैटरी भी आपकी डैमेज हो सकती है। क्योंकि ज़्यादा देर अगर आप बैटरी पे हीट आप कंज्यूम कराएंगे उसे, तो बैटरी अपना जो केमिकल होता है वो रिलीज़ कर देती है, जिसकी वजह से बैटरी ख़राब हो जाती है। क्योंकि मेरे साथ भी एक बार ऐसा हुआ था, तो मैंने उस बैटरी को फेंक दिया क्योंकि उसमें से उसकी केमिकल रीयूज़ हो, रिमूव हो चुकी थी। हो सकता था कि वो ब्लास्ट हो जाए या कुछ हो जाए उसमें। मैंने जैसे ही देखा कि वो उसमें से उतने केमिकल रिलीज़ कर दिया है, मैंने उसे फेंक दिया, ओके। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और ज़्यादा देर ऐसी बैटरीज को हीट के टच में मत रखिएगा, कम से कम मिनिमम दस से पाँच सेकेंड, नहीं तो अगर आपसे हो सके जल्दी तो कम से कम तीन या दो सेकेंड के अंदर आप उसे solder iron से रिमूव कर दीजिएगा, ओके।
तो इसको solder करते हैं। एक और टिप दूंगा, आप अगर ऐसा ऐसा हाई क्लियरेंस वाला है आपका टर्मिनल मोटर का, तो आप इसे हल्का सा इसके अंदर ऐसे डिप कर दीजिए। देखिए इसमें लग जाएगी, थोड़ी सी की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा नहीं। अब इसमें लग गया है, को solder करके दिखाता हूँ।
बर्ड बोली बनाना है।
तो इसको solder करके आपको दिखाता हूँ। तो ये solder, ये रहा मोटर। जब भी, भी इससे साथ काम हुआ, देखिए अभी रोल हो रहा है, इससे आपको लग भी सकती है। हाँ देखिए, ठीक। अब मैं इस पे वायर देखिए कितना ये हो रहा है। इसके लिए एक video मैं आपको अलग से इस पे बताऊंगा, जिसमें मैं एक soldering स्टैंड बनाऊंगा। ओके, उसमें उस video में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि अब जैसे ये सारे कंपोनेंट्स हिल रहे हैं, देखिए अच्छे से solder नहीं हो पा रहा ना, तो उसमें मैं एक स्टैंड बनाऊंगा ताकि आप उस पर वो मटे एरिया को, जैसे मतलब अगर एक स्टैंड होगा तो उस पर वो क्लिप इसको हैंग करके रखेगा ताकि ये हिले ना। तो वो भी मैं एक video में बताऊंगा, लेकिन अभी वो मैंने नहीं बनाया है, तो अभी के लिए इससे वर्क करते हैं। ये भी एक अच्छा जुगाड़ है। ये देखिए अब इसे पकड़ लिया, हिल रहा है, बट देखिए solder हो गया। ये देखिए one wire has been solder. आपको और जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको एकदम प्रॉपर दिखे कैसे solder हो रहा है। ओके, ये एक आप पिन भी ले यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप ये पिन देख रहे हैं, ये वायर आपको पकड़ने के लिए अच्छा इजी रहेगा। जैसे अभी एक वायर solder नहीं हुआ है तो आप अगर बहुत पास में है कंपोनेंट और आपका फिंगर टच हो सकता है उससे, तो ये बहुत अच्छा रहता है। अब जैसे मैंने उसी से चिमटे से पकड़ा हुआ है वायर को, तो ये मुझे बहुत एफिशिएंट लग चीज़ लगती है soldering करते समय, तो ये मैं यूज़ करता हूँ। देखिए हो गया। अब देखिए ये जो वायर हुआ नहीं ना solder, ये ब्लू वाला वायर था, ये देखिए, जिसमें मैंने soldering फ्लक्स नहीं लगाया था, तो देखिए solder नहीं हुआ। और पर्पल वाले में मैंने soldering फ्लक्स लगाया था तो वो तुरंत solder हो गया। तो अब इसमें भी मैं soldering फ्लक्स लगाता हूँ। पहले मैं इसको ऐसे टर्न कर लेता हूँ ताकि सारे वायर्स अलाइन हो जाएं। अब मैं इस पर लगाता हूँ solder फ्लक्स। अभी देखिए हल्का सा इस पर लग चुका है।
थोड़ा सा मैं जूम आउट कर देता हूँ। हाँ ओके, तो इस पर solder फ्लक्स लग गया है। आप ये जो दो SMD कंपोनेंट्स देख रहे हैं, इसको भी मैं आपको solder करना दिखाऊंगा, लेकिन अगली video में, क्योंकि ये video पहले ही बहुत लंबी हो चुकी है, मैं नहीं चाहता और लंबी हो। तो इसको solder करके मैं आपको इसको चला के दिखाऊंगा, उसके बाद मैं इस video को बंद कर दूंगा। फिर नेक्स्ट video में आपको मैं कंपोनेंट्स solder करना आपको दिखाऊंगा, जिसमें आप कंपोनेंट्स भी solder कर पाएंगे। देखिए जैसे ही soldering फ्लक्स लगाया, ये एक हाथ से उठा रहा हूँ जिस वायर को अभी जस्ट solder किया, देखिए तुरंत हो गया। इसीलिए soldering फ्लक्स लोग यूज़ करते हैं, बहुत अच्छी चीज़ भी है। तो अब हम solder को ऑफ कर देते हैं, आयरन solder को, क्योंकि हमारे दोनों वायर्स इसमें प्लग हो चुके हैं। तो अब दे ये दोनों वायर देखिए प्लग हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने जो वायर कनेक्टर लगाया था इसमें, अभी कनेक्टर जो मैं आपको चार्जर वाली बात बता रहा था, अब चार्जिंग में लगाते हैं। मैं आपको चार्जर रेडी करके दिखाता हूँ, मिलता हूँ आपसे। तो ये चार्जर मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने बैटरी पा मोटर को पावर देने के लिए एज अ बैटरी। ये किसी कंपनी का चार्जर है। आप यहाँ पे दो यूएसबी पोर्ट्स दिए हैं, आपको फोकस करके दिखाता हूँ मैं। हम्म, यहाँ पे देखिए लिखा है five volt one A M P, मतलब फाइव वोल्ट वन एम्पियर, और इस पे लिखा है five volt two A M P, मतलब फाइव वोल्ट टू एम्पियर। तो आपको वन एम्पियर पे लगाना है। मेरे पास एक ये यूएसबी वायर है जिसमें ऐसा कनेक्टर लगा है मेल फीमेल वाला, तो मैं इससे इसको प्लग इन डायरेक्टली कर सकता हूँ। ये देखिए, देखिए प्लग इन हो गया, इसीलिए मैंने ये चूज़ किया। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप एक यूएसबी केबल जो आप यूज़ नहीं कर रहे हैं उसको यूज़ कर सकते हैं कट के, ले, कट करके। लेकिन ये काम आप तभी करिएगा जब आपको इसके बारे में नॉलेज हो, या अगर आपके साथ पेरेंट्स हों, अगर आप छोटे हैं तो। ओके, तो मैं इसको प्लग करता हूँ अपने सॉकेट में। ओके, तो मैंने सॉकेट में वायर प्लग कर दिया, ये रहा ये वायर। ओके, ये रहा। हम्म, और ये रहा मेरा मोटर। आपको इसमें एक टेप लगा के दिखाता हूँ कि ये रन कर रहा है। ओके, ये देखिए, तो मैंने इस पर टेप लगा दिया है ताकि आपको दिखे। अभी देखिए ये मूव नहीं कर रहा है ऐसे ही। हाँ, ये देखिए, ये मैं इसमें वायर प्लगिंग कर देता हूँ, कनेक्टर लगा देता हूँ। कनेक्टर लग गया। अब मैंने हाथ में पकड़ा है, मैं जैसे ही स्विच ऑन करूँगा ये मोटर घूमेगा। ये देखिए, देखिए, इसका मतलब हमारे वायर्स अच्छे से कनेक्ट हुए थे और ये वर्क किया। और देखिए अभी ये नहीं घूम रहा। और आपको फिर से दिखाता हूँ। देखिए इन थ्री टू वन, ये देखिए घूमने लगा ना। देखिए, तो आपने देखा कि ये मोटर वर्क किया क्योंकि ये फाइव वोल्ट वन एम्पियर पे लगाया था तो ये इसको वोल्ट दे रहा था। ओके, तो आज की video में बस मैं आपको इतना ही बताऊंगा। अग-, अगली video में मैं आपको SMD component solder करके दिखाऊंगा। तो उस video के लिए आप मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस video को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए यार, खाली उस पर प्रेस ही तो करना है। और अगली video में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye.
Three on my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.